हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम भी बहुत अच्छे हैं। तो आजकल अव्यू काउंटिंग सीख रहा है और उसको काउंटिंग बिल्कुल भी लर्न नहीं हो रही है, मतलब उसको पहचानना अभी नहीं आ रहा है। काउंटिंग वन से टेन तक वो बोल लेता है, लेकिन बहुत कंफ्यूज हो जाता है पहचानने में। तो मैंने उसके लिए ये एक टीएलएम तैयार किया है जो मैंने कार्डबोर्ड से उसके लिए बनाया है। इसमें टेन टाइप के मैंने शेप बनाए हैं और अलग-अलग कलर के इसमें छोटे-छोटे कार्डबोर्ड से ही काट के मैंने उसके लिए नंबर्स बनाए हैं अलग-अलग शेप के। तो ये गेम मैंने उसके लिए आ, इसलिए बनाया है ताकि वो इसमें एक तो बिज़ी रहे, दूसरा उसको नंबर याद हो जाए और तीसरा ये है कि वो शेप और साइज़ पहचानने लगे। वैसे शेप वो सारी चीज़ें पहचान लेता है, बस एक दो अलग-अलग शेप हैं जिसमें नंबर एट और नंबर नाइन और टेन, जो सिलेंडर, ओवल और काइट का जो शेप है वो उसको नहीं आता है, बाकी वो पहचान लेता है। तो इनको पहचानने के लिए मैंने उसके लिए ये आ, बनाया है कार्डबोर्ड का। अगर आप लोगों को हेल्पफुल लगेगी तो आप भी अपने बच्चों को इस तरीके से काउंटिंग सिखा सकते हैं। और ये अभी मैंने कल ही बना के तैयार किया है, तो अभी वो मतलब शुरुआत है उसकी इसके साथ, और ये उसके लिए एक गेम हो गया है। और जब मैंने ये बना के उसको दिया तो वो बिल्कुल उसको छोड़ ही नहीं रहा था। बड़ी मुश्किल से हमने उसको रात को भी वो इसी से खेल रहा था। सुबह उठते ही उसने अपने नंबर्स मांगे।
वेरी गुड ऐसे ही तो पकड़ते हैं।
तो मतलब काफ़ी अच्छा गेम है, मतलब लर्निंग गेम है ये बच्चों के लिए, अगर आप बनाना चाहें तो।
हाँ वन बैलून को वन बैलून से मिलाओ। ढूंढो। वन बैलून हाँ।
तो फिर अव्यू की जो स्टडी की जर्नी है वो स्टार्ट हो गई है फिर कल से।
वन बैलून को वन पहले वो वाले बैलून मिलाओ। इससे मिलाओ ना बेटा, इससे।
कल से फिर मैं उसको शाम के दो घंटे पढ़ने के लिए बिठाती हूँ।
इससे तो मिट जाता है, इससे नहीं मिटता है, इससे फट
और दो घंटे मतलब ऐसा नहीं है कि दो घंटे वो पढ़ता ही है या लिखता ही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो खेल खेल के साथ ही मैं उसको करवाती हूँ। बीच बीच में मैं उसको कभी कलर करने दे देती हूँ, कभी बुक रीडिंग वो करता है और कभी कभी वो अपने अल्फ़ाबेट ये टेबल में जो उसके लिख रखे हैं इनके साथ पढ़ता है। तो इस तरीके से मैं उसको पढ़ाती हूँ। और ये पढ़ने के साथ साथ बातें भी बहुत करता है। तो इसको बिठाना थोड़ा कल मेरे लिए बहुत टफ हो गया था, क्योंकि एक मतलब सात से आठ दिन हो गए थे उसने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था शाम के टाइम पे। तो अब उसके पापा ने कहा कि मैं दूध लेने खुद ही चला जाऊंगा। तो फिर मैंने कहा कि हाँ, उसको जो उसका टाइम टेबल है ना, पूरे दिन भर मेरे को भी टाइम नहीं मिलता है, फिर दिन में वो सो जाता है, फिर शाम का ही जो ये एक से दो घंटा हमें मिलता है इसी में मैं उसको पढ़ाने के लिए मतलब टाइम निकाल पाती हूँ। और ये टाइम ऐसा है कि वो आ, सो के भी उठा रहता है, माइंड भी उसका फ्रेश रहता है और बहुत अच्छा टाइम होता है ये। इस टाइम पे न ज़्यादा आवाज़ होती है और आराम से वो पूजा वगैरह करके फिर मैं उसको दो घंटे बिठाती हूँ जब तक उसके पापा ड्यूटी से आते हैं।
तो ये टाइम मैंने आ, मतलब एक महीने तो मैंने कंटिन्यू रखा, लेकिन बीच में ये एक हफ़्ता गड़बड़ हो गया था। हम दूध लेने चले जाते थे, उसके बाद दूध लेने लेके जब आते थे उसके बाद ये बैठता था पढ़ने, लेकिन फिर ये आधा घंटा, आधे घंटे में क्या होता है बच्चे का कुछ भी नहीं कर पाते, आधे घंटे में बुक रीडिंग ही वो कर पाता था, बस इतना ही। तब तक उसके पापा आ जाते हैं और उसके बाद वो पढ़ता नहीं है। तो इस तरीके से तो मैं, मेरा फोकस आजकल नंबर्स पे है। अल्फ़ाबेट वो सीख चुका है और उसका भी मैंने उसका टेस्ट लिया। मैंने सोचा वो सब चीज़ भूल गया होगा जो मैंने उसको करवाया था, क्योंकि बीच में रिवाइज़ करने का मुझे भी टाइम नहीं मिला और उसको भी मैंने नहीं करवा पाई। तो मैंने मैंने सोचा वो सब चीज़ भूल गया होगा, क्योंकि मैंने उसको जो अल्फ़ाबेट हैं ए टू जेड पूरे लर्न करा दिए हैं, उसको मतलब याद भी अच्छे तरीके से हो गए हैं और पहचानना भी आ गया है। और मैं उस, मैंने उसको जो अल्फ़ाबेट सिखाया वो मैचिंग से ही सिखाया और मैं उसको काउंटिंग भी मैचिंग से ही सिखाऊँगी, क्योंकि उसको वन टू टेन तो लर्न है, लेकिन उसको अभी पहचानना नहीं आ रहा है। और मैं लिखा मतलब लर्निंग के साथ साथ उसकी जो राइटिंग स्किल है उसको भी इंक्रीज़ कर रही हूँ, ताकि उसकी मतलब वो पेंसिल अच्छे से पकड़ना, पकड़ने लगे। और एक महीना ही उसकी स्टडी को हुआ है अभी, और वो बिल्कुल अब अपने आप ही मतलब आ, बोलता है कि मैं खुद लिखूँगा, आप मेरा हाथ मत पकड़ो। बीच बीच में उसे आ, जब नहीं लिखना आ रहा था, उसका मतलब उसको कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा था कि मैं लिख पाऊँगा, तो वो मुझे बोलता था मम्मा आप पकड़ो मेरे साथ, लेकिन अब वो बिल्कुल मुझे हाथ नहीं लगाने देता है पेंसिल पे। तो इस तरीके से वो नंबर लिखने के साथ साथ ही लर्न कर रहा है और ये बहुत अच्छा तरीका है। इससे मतलब राइटिंग स्किल तो डेवलप होती ही है, बच्चे को साथ साथ में लर्न भी हो जाते हैं नंबर या अल्फ़ाबेट जो भी आप उसको करवाएँगे। तो वो नंबर सीख जाए वन टू टेन, उसके बाद मैं उसको हिंदी वर्णमाला सिखाऊँगी।
तो ये मेरा तरीका है, इस तरीके से मैं अपने बेटे को आ, सिखा रही हूँ सारी चीज़ें। आई होप आप लोगों को हेल्प मिलेगी और अगर आपको हेल्प मिलती है इन सारी वीडियोस से या आपका बच्चा भी छोटा है, आपको नहीं पता उसको किस तरीके से हमने सिखाना है सारी चीज़ें, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस इसमें डालती रहूँगी। और अव्यू को अल्फ़ाबेट जो मैंने याद करवाए थे उसका मैंने एक छोटा सा टेस्ट लिया। मैंने एक साइड पे अल्फ़ाबेट लिख दिए और एक साइड पे डायग्राम बना दिए रफली, बिल्कुल पेन से ही मैंने ये बनाए उसी टाइम। तो ये सारी चीज़ें मैं उसको मैचिंग करने के लिए दिया। मैंने सिर्फ उसका एक टेस्ट लिया कि उसको सारी चीज़ें आ भी रही हैं या वो भूल गया है या उसको दोबारा से रिवाइज़ कराना है इस चीज़ के लिए। लेकिन उसने मुझे सरप्राइज़ कर दिया, उसने सारी मैचिंग बिना मेरे हेल्प के अपने आप ही कर दी। और मुझे वो कह रहा था कि आप अपनी आंखें बंद कर दो और सारी मैचिंग उन्होंने बिल्कुल करेक्ट करी। तो मतलब वो जितना भी मैंने उसको सिखाया वो बिल्कुल भी नहीं भूला है।
तो फ्रेंड्स, अगर आप भी एक पेरेंट हैं तो आपके लिए ये वीडियोस काफ़ी हेल्पफुल होने वाली हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। मैं अच्छी अच्छी वीडियो के साथ ऐसे ही अव्यू की लर्निंग एक्टिविटी आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।